PreetamKumar, इन्होंने सवाल पूछा है कि आप कई बाबाओं के खिलाफ बोलते हो तो आप ही केवल सही हो, ये जो भ्रम आपके मन में पैदा हुआ है उस भ्रम को आप त्याग दो। भाई आपको कुछ भी बोलने का अधिकार है क्योंकि ये लोकतंत्र है हमारे देश में, इसलिए मैं आपके अधिकार को तो चैलेंज नहीं करता हूं। लेकिन ये मेरा भ्रम है कि आप अभी भी भ्रम में रहना चाहते हो। ये देखिए, मैं कह रहा हूं, मैं तो कोई बच्चा नहीं हूं। इस क्षेत्र में गए 36 सालों से मैं काम कर रहा हूं, अखिल भारतीय andhashraddha nirmulan समिति के नाम से 1982 से लेकर। मैंने खुद ने अपने व्यक्तिगत जीवन में हजारों बाबाओं, मांत्रिकों को और इस ढंग के लोगों को एक्सपोज किया है और मेरे संगठन ने इससे भी ज़्यादा बड़े पैमाने पर एक्सपोजर्स किए हैं। यानी कई हजार बाबाओं को हम आज तक एक्सपोज कर पाए हैं। ये 36 सालों के जीवन में एक भी बाबा, एक भी मांत्रिक, एक भी इस ढंग का कोई व्यक्ति हमारे सामने कोई भी ऐसी बात सिद्ध नहीं कर पाया कि जो हम कह रहे हैं वो उसके खिलाफ है और हम कह रहे हैं वो झूठ साबित हो। उल्टा बार बार ये बाबा लोग जो दावा करते हैं वो झूठा ही हम साबित कर पाए। एक भी बार गए 36 सालों में फेल्यूर नहीं हुआ है, एक भी नहीं है। एक भी हुआ होता तो मुझे संगठन बंद कर कर घर में बैठना पड़ा होता। इसके बावजूद आप कह रहे हो कि आपका भ्रम है। आप ये भूलते हो कि मेरे जीवन में 27 साल तक मैं आध्यात्मिक व्यक्ति था। जब से मेरी समझ आई है 14-15 साल से, तब से, उसके पहले से मैं बाबाओं का भक्त था, लेकिन कम से कम तब मुझे समझ थी नहीं, ऐसा मैं कहूंगा। तो मेरे जीवन में 13-14 साल तक मैं बाबाओं का भक्त रहा हूं, केवल उनके पैर छूता नहीं रहा हूं, तो उनसे सभी आध्यात्मिक शक्ति प्राप्त करने का प्रयास करते आया हूं। मुझे सिद्धि प्राप्त करनी थी, दैवी शक्ति प्राप्त करनी थी, और ये सब झूठा है जब मेरे ध्यान में आया, तब ये लोगों तक पहुंचाना मेरा कर्तव्य ऐसा मानकर गए इतने सालों से अपना सामान्य जीवन यापन करने का जो भी तरीका होता है वो छोड़कर, उसकी चिंता न कर कर गए 36 सालों से ये काम कर रहा हूं। तो ये तो मेरा भ्रम नहीं है, मैं तो बार बार सिद्ध करते आया हूं। आज भी जाहिर तरीके से आह्वान देता हूं, सिद्ध करने के लिए तैयार हूं। फिर भी अगर आपको लगता है कि ये मेरा भ्रम है, तो ये भ्रम मेरा तोड़ने की जिम्मेदारी मैं आपको सौंपता हूं। आप ये मेरा भ्रम तोड़िए, और बहुत आसान है।
भ्रम तोड़ने के लिए आपको क्या करना है? बस एक बाबा जिसमें ऐसी दैवी शक्ति है, ऐसी आध्यात्मिक शक्ति है, ऐसी दिव्य शक्ति है, चमत्कार करने की शक्ति है, ऐसे एक बाबा को हमारे सामने खड़ा करना है और फ्रॉड एंड प्रूफ कंडीशंस के अंदर एक बार हमने जांच करने के बाद उसने ये चमत्कार कर कर लोगों के सामने दो बार बताना है। दो बार उसने सब पब्लिक के सामने ये कर कर बताया तो उसको हमारे 25 लाख रुपए का प्राइज भी मिलेगा और हमारी बात भी झूठी है ये साबित होगी। एक भी बार अगर कोई बाबा ये सिद्ध कर पाए तो मुझे मेरा काम बंद करना होगा और उसके लिए मैं तैयार हूं। क्योंकि भाई एक आदमी अगर अपने जीवन में सच्चा चमत्कार कर सकता है तो इसका मतलब है कोई चमत्कार कर सकता है आध्यात्मिक शक्ति के द्वारा। हाँ, बाकी हो गए सो झूठ, हजारों लोग झूठ हो गए, लेकिन सच्चाई तो है उसमें, ये तो मुझे स्वीकारना पड़ेगा। तो कब आप ऐसे कोई आध्यात्मिक पुरुष को, चमत्कारी पुरुष को पकड़ कर लाते हो? तय कीजिए। अगर 25 लाख का प्राइस चाहिए तो 2.5 लाख रुपए आपको डिपॉजिट करने पड़ेंगे, क्योंकि वो बाबा हारने के बाद में ये 2.5 लाख रुपए जब्त हो जाएंगे, तो ही आपको 25 लाख रुपए का प्राइस मिलेगा। समझो ये 2.5 लाख रुपए आप जमा करना नहीं चाहते हो और केवल केवल आप आह्वान स्वीकारना चाहते हो तो आपको 25 लाख का प्राइस नहीं मिलेगा, लेकिन आपको 50% खर्चा जो आएगा ये पूरे प्रक्रिया पूरे करने का, वो आपको उठाना पड़ेगा। बस इतनी शर्त है और कुछ नहीं है। और ये खर्चा जो है दो बार ये प्रक्रिया पूरी करने का कम से कम 2 लाख तक तो खर्चा आता है, तो उसका आधा हुआ 1 लाख रुपए, वो उठाने की आपकी तैयारी चाहिए। आप पकड़ कर लाइए, मेरा भ्रम दूर कीजिए। कब लाते हो कह दीजिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।